ये परंपरा रही है कि बजेट के बात बजेट के संदर्ब में सौंसद में चर्चा होती है और ये जरूरी भी है उप्योगी भी है लेकिन हमारी सरकार बजेट पर चर्चा को एक कदम आगे लेकर गई है बीते कुछ वर्षों से हमारी सरकार ने बजेट बनाने से पहले भी और बजेट के बाद भी सभी स्टेक्फोल्डर से गहन मंतन की नई परंपरा शुरू की है ये इंप्लिमेंटेशन के लिहाद से टाइम बाउंड डिलिवरी के लिहाद से बहती महत्वपूर है इसे टैक्सपेर्स मनी की पाई पाई का सही इस्तेमाल भी सुनिस्चित होता है बीते कुछ दिनों में मैं अलग-अलग फिल्ड के एक्सपर्ट से बात कर चुका हूँ आज रीचिंग दे लास्ट माइल जो मात्मा गांदी कहते थे न कि आपकी नेतियां आपकी योजनाएं आखरी छोर पर बैटे हुए बेक्ति तक कितनी जल्दी पहुंचती हैं, कैसे पहुंचती हैं, यह बहुत महत्वपूर है और इसलिए आज सभी स्टेकोंडर्स के साथ इसी विशय पर व्यापक चर्चा जरुरी बनी है कि बजेट में लोग कल्यान के इतने काम होते हैं, इतना बजेट होता है हम उसको लाभारती तक पूरी ट्रांसफरेंसी कैसे पहुंचा सकते हैं साथियों, हमारे देश में एक पुरानी अवधाना रही है कि लोगों का कल्यान और देश का विकास सिर्फ धन से ही होता है ऐसा नहीं है देश और देश वाच्चों के विकास के लिए धन तो जरूरी है लेकिन धन के साथ ही मन भी चाहिए सरकारी कारियों और सरकारी योजनाओं की सफलता की सबसे अनिवार्य शर्थ है गुड गवरनन्स सूशासन समवेदन सिल्शासन जन सामान्यको समर्पित शासन जब सरकार के काम मेजरेबल होते है उसकी निरंतर मोनिटरिंग होती है तो बहुत स्वाभाविक है कि आप समय सिमा में निर्धारित किये हो गए लक्षों को प्राप्त कर सकते हैं डिजायर डिजल मिल सकते हैं इसलिए गुड गवर्नस पर हम जितना जोर देंगे उतना ही रिचिंग दे लास्ट माइल का हमारा लक्ष आसानी से पूरा होगा अप याद करिए हमारे देश में पहले दूर दराज के खेतरों तक वैक्सिन पहुंचने में कई कई दसक लग जाते थे देश देश के करोणों बच्चों को खासकर गावों और ट्राबल बिल्ट में रहने बाले बच्चों को वैक्सिन के लिए बरसों तक इंतजार करना पड़ता था अगर पूरानी एप्रोच के साथ काम करते तो भारत में वैक्सिनेशन कवरेज को शत्प्रतीशत करने में कई दसक और बित जाते हैं हमने नई एप्रोच के साथ काम शुरू किया मिशन इंद्रदर्जनू शुरू किया और पूरे देश में वैक्सिनेशन की वैवस्ता को सुधारा जब कोरोना वैश्विक हमारी आई तो इस नई व्यवस्तान नए सिस्ट्रिम का लाब हमें दूर सुधूर वैक्सिन पहुंचाने में भी मिला और मैं मानता हूँ गुड गवर्णन्स का इसमें बहुत बड़ा रोल है उसकी बहुत बड़ी ताकत है जिसने लास्ट माइल डिलेवरी को संभव बनाया साथियों रीचिंग द लास्ट माइल की अप्रोच और सेचुरेशन की नीती एक दूसरे की पूरक है एक समय था जब गरीब मुल्स विधाओं के लिए सरकार के पास चक्कर लगाता रहता था किसी बिचोलिय की तलास में रहता था जिसके कारण करप्शन भी भरता था और लोगों के अधिकारों का हनन भी होता था अब सरकार गरीब के दरवाजे पर जाकर उसे सुविधाए दे रही है जिस दिन हम ठान लेंगे हर मुल्भूत सुविधा हर शेत्र में हर नागरिक तक बिना भेदभाव के पहुँचा कर ही रहेंगे तो देखिएगा कितना बड़ा परिवर्तन स्थानी अस्तर पर ग्रास्रूट लेवल पर हमारी कारिशन स्कूति में बढ़लाऊने जर आएगा सैचुरेशन की नीती के पीछे यही भावना है जब हमारा लक्ष हर एक के पास पहुचने का होगा हर हित धारक के पास पहुचने का होगा तो फिर किसी के साथ भेदभाव की ब्रस्टा अचार की भाई बती जेवाद की कोई गुणजाईश ही नहीं रह जाएगी और तभी रीचिंग दे लास माईल का लक्ष भी आप पूरा कर पाएंगे आप देखिए आज पहली बार देश में PM स्वनीधी योजना के माध्यम से स्ट्रीट वेंडर्स को फॉर्मल बैंकिंग से जोड़ा गया है आज पहली बार देश में बंजारा गुमन्तू अर्द गुमन्तू वर्ग के लिए वेलफेर बॉर्ड बना है गावों में बने पांच लाग से ज़्यादा कॉमन सर्विस सेंटर्स सरकार की सेवाओं को गावों तक ले गए है मैंने कल ही मन की बात में विस्तार से बताया है कि कैसे देश में टैली मेडिसिन के दस करोड केसिस पूरे हुए है ये भी स्वास्त को लेकर रीचिंग लास माइल की भावना का ही प्रतिवीम है साथियों भारत में जो आदिवासिक शेत्र हैं ग्रामिन शेत्र हैं यहां आखरी चौर तक रीचिंग लास माइल के मंत्र को ले जाने की जरुरत है इस साल के बजेट में भी इस पर विशेस ध्यान दिया गया है रीचिंग लास माइल के लक्ष को पूरा करने के लिए ही जल जीवन मिशन के लिए हजारों करोड रुपिय का प्रावधान बजेट में किया गया है साल 2019 तक हमारे देश के ग्रामिन अलाकों में सिर्फ तीन करोड घरों में ही नल से जल जाता था अब इनकी संख्या बढ़कर ग्यारा करोड से जादा हो चुकी है और इतने कम समय में हुई है सिर्फ एक साल के भीतर ही देश में लखवक साथ हजार अमरुद सरोबर का काम शुरू हुआ है और मुझे जो जानकारी बताई गई है अब तक करीब करीब तीस हजार से अधीक अमरुद सरोबर बन भी चुके है कि अभ्यान दूर सुदूर में रहने वाले उस भारतिये का जीवन तर सुधार रहे हैं जो दसकों से ऐसी व्यवस्ताओं का इंतजार करता था लेकिन साथियों हमें यहां रुकना मंजूर नहीं है हमें और आगे जाना है आखरी व्यक्ति तक जल्दी से जल्दी पहुँचना है हमें एक मेकेनिजम क्रेट करना होगा ताकि पानी के नए कनेक्शन में हम वाटर कंजम्शन का पैटर्न देख सके हमें इस बात की भी समक्षा करनी है कि पानी समीति को और ससक्त करने के लिए क्या किया जा सकता है गर्मी का मौसम ही आ गया है जल्द सवरक्षन के लिए अभी से हम पानी समीतियों का क्या इस्तेमाल कर सकते हैं ये भी हमें सोच रहा है बारिस के पहले ही कैज दरेन मूवमेंट के लिए लोक शिक्षन हो जाए लोकों के सक्रियता हो जाए जैसा ही पानी आए काम शुरू हो जाए साथियों इस वर्ष के बजेट में हमने गरीबों के घर के लिए करीब करीब 80,000 करोड रुपे रखे हैं हमें हाउसिंग फर ओल की मुहिम को तेजी से आगे बढ़ाना होगा हाउसिंग को टेक्नोलोजी से कैसे जोड़े घर कैसे बने ग्रीन एनर्जी जैसे सोलर पावर का फाइदा कैसे हो ग्रूप हाउसिंग के नए मोडल गाव और शहरों में भी स्विकारिय हो यह कैसे हो सकता है इस पर ठोच चर्चा की जरुवत है आपके अनुभव का निचोड उसमें निकलना चाहिए साथियों हमारे देश के ट्राइबल समाज के विशाल पोटेंशल को टैप करने के लिए पहली बार देश में इतने बड़े स्तर पर काम हो रहा है इस बार के बजेट में भी ट्राइबल डवलप्मेंट को प्रमुक्ता दी गई है एक लव्य मोडल रसिडेंशल स्कूलों में शिक्षकों और स्टाप की भरती का बहुत बड़ा प्रावधान किया गया है एक लव्य मोडल श्कूलों में हमें ये भी देखना होगा कि विद्यारतियों का फिड़बैक क्या है शिक्षकों का फिड़बैक क्या है इन स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को देश के बड़े शहरों में exposure कैसे बिले इन में अटल टिंकरिंग लैब जाता जय जादा कैसे बने इस दिशा में भी हमें सोचना होगा अब कल्पना कर सकते हैं कि अगर हम इन स्कूलों में अभी से स्टार्ट अप्स के लिए डिजिटल मार्केटिंग के लिए वर्क्शॉप शुरू करवाएं तो इसका कितना बड़ा लाभ हमारे आदिवासी समाज को होगा जब ये बच्चे एक लग्य मोडल स्कूलों से बढ़कर निकलेंगे तो उन्हें पहले से पता होगा कि अपने क्षेत्र के ट्राइवेल प्रोड़क को उन्हें कैसे प्रमोट करना है कैसे ओनलाइन उनकी ब्रांडिंग करनी है साथियों पहली बार आदिवासियों में भी जो सबसे बंचित है उनके लिए एक विशेश्ट मिशन हम शुरू कर रहे हैं देश के दोसों से अधिक जीलों में बाइस हजार से अधिक गावों में ट्राइबल साथियों तक हमें तेजी से सुविधाय पहुचानी है वैसा ही हमारे लगमती समाज में खास करके मुसल्मान समाज में पस्पंदा समाज है बहां तक लाप कैसे पहुचे जो आज भी आज हदी के इतने साल के बाद भी बहुत पीछे रह गए है इस बजेट में सिकल सेल से पूरी तरह से मुक्ति का लक्ष भी रखा गया है इसके लिए होल अब दो नेशन एप्रोच की जरूरत है इसलिए हेल्थ से जुड़े हर स्टेक्वोल्डर्स को तेजी से काम करना होगा साथियों एस्पिरेशनल डिस्टिक्ट प्रोग्रेम रीचीन द लास माइल के लिहाज से एक सक्सेस मोडल बनकर उभरा है इसी एप्रोच पर अब देश के पांसो ब्लोग्स में एस्पिरेशनल ब्लोग कारिकम शुरू किया जा रहा है एस्पिरेशनल ब्लोग प्रोग्रेम के लिए हमें कमपेरेटिव पैरामिटर्स को ध्यान में रखते हुए वैसे ही काम करना है जैसे हमने एस्पिरेशनल डिस्टिक्ट के लिए काम किया है हमें हर ब्लॉक में भी एक दूसरे के लिए प्रतिश्परधा का माहोल बना रहा है साथियों मुझे विश्वास है कि इस वेबिनार से लास माइल डिलिवरी से जुड़े नए विचार नए सुझाव इस मन्थन में से वो अमरत निकलेगा जो हमारे दूर दराज के ख्षेत्रों में आखरी छोर पर बैटे हुए हमारे भाई बेन है उनके जीवन में बडलाव लाने के लिए आपके सुझाव बहुत काम आएंगे हमें आगे के लिए सोचना है हमें इंप्लिमेंटेशन पर बल देना है हमें टेक्नोलोजी का सरवाधिक उप्योग करते हुए ट्रांसपरंसी को सुनिश्चित करना है हित धारक सही हो उसको मिलने की व्यवस्ता उसके काम आने वाली हो और समय सिमा में मिले ताकि जल्दी से जल्दी वो एक नए विश्वास के साथ खुद गरीबी के खिलाब लड़ाई लड़ने के लिए हमारा एक सैनिक बन जाएगा हमारे गरीबों की फोच गरीबी को परास करने के लिए ताकतवर बननी चाहिए हमें गरीबों की ऐशी सक्ति बढ़ानी है ताकि हमारा गरीबी गरीबी को परास करें हर गरीब ये संकल्प लेने सुरू करें कि अब मुझे गरीब नहीं रहना है मुझे मेरे परिवार को गरीबी से बाहर निकालना है सरकार मेरा हाथ पकड़ रही है मैं चल पड़ूँगा ये वातावन हमें पैदा करना है और इसके लिए मुझे आप जैसे सभी स्टेक होलर्स के सक्रिय सहयोग के पेशा है मुझे विश्वास है आज का एक वेबिनार एक प्रकार से सर्वजन हिताए सर्वजन सुखाए एक बहुत बड़े संकल की पूर्ती का कारन बनेगा मेरी तरफ से आप सब को बहुत बहुत शुब कामना है धन्यवाद मुझे बहुत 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 बहुत